वीडियो देखने वालों को नमस्ते। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे cluster bomb के बारे में जिसको अभी Airforce ने हाल ही में अपने फाइटर प्लेन jaguar से टेस्ट किया है। और ये एक ऐसा बॉम्ब है जो कि एक बार में 40 टैंक्स को साफ कर सकता है। तो बड़ा ही ज़बरदस्त जो है ये बॉम्ब है। इसका जो नाम है वो है C B U one zero five. C B U का मतलब होता है cluster bomb यूनिट। तो ये जो है इस बॉम्ब का एक चित्र हो जाता है कि इस तरीके से जो है ये बॉम्ब दिखता है। अब इस बॉम्ब के अंदर जो है कुछ और बॉम्ब्स होते हैं, एक सब यूनिट्स होती हैं इस प्रकार की। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ऐसी 10 यूनिट जो है इस बॉम्ब के अंदर और होती हैं, जिसको जो है सेंसर फ्यूज्ड स्मार्ट बॉम्ब भी बोला जाता है। तो स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 427 किलो इसका वजन है, लंबाई चौड़ाई इतनी है और, और इसमें जो है 10 बी एल यू होती हैं जो कि एक सब यूनिट होती हैं इसी बॉम्ब की। और इस बी एल यू के भी अगर हम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें अलग-अलग जो यूनिट होती है वो 29 किलो की वेट की होती है, लेंथ और डायमीटर इस प्रकार का होता है। और इसके अंदर भी जो है 4 स्कीट यूनिट भी होती हैं जो कि एक्चुअल में एक्सप्लोजिव होता है, सब एम्यूनिशन होता है। तो ये बॉम्ब जो है किस प्रकार से काम करता है उसको हम समझें तो सबसे पहले तो जो है इस प्रकार का ये मेन बॉम्ब होता है। इसके अंदर जो है 10 बी एल यू होते हैं जो कि ऐसे हमें दिखते हैं। फिर एक बी एल यू के अंदर जो है इस प्रकार से जो है स्लीक यूनिट जो है डली हुई होती है जो कि अलग-अलग तरीके से इस प्रकार से खुल जाती हैं और ये जो है एक्चुअल में बाद में ब्लास्ट करती हैं। इसी में जो है एम्यूनिशन होता है और इसमें जो है मोल्टन कॉपर जो है ब्लास्ट होने के बाद प्रोड्यूस होता है जो कि टैंक के आर्मर को डिस्ट्रॉय करने के लिए काफ़ी होता है। तो इस प्रकार से जो है ये काम करता है। तो सबसे पहले हो गया हमारा ये मेन बॉम्ब जो कि इस प्रकार का होगा, 420 से ऊपर किलो का जो है इसका वजन होता है। फिर इसके अंदर जो है होती है बी एल यू यूनिट और जब ये बॉम्ब से बाहर निकलती हैं तो इसमें पैराशूट का इस्तेमाल किया जाता है। किस प्रकार से जो है वो जीपीएस गाइडेंस सिस्टम का इस्तेमाल करते हुए जो है पैराशूट के सहारे जो है नीचे धीरे-धीरे उतरती हैं और जब ये एक खास हाइट पर पहुंच जाती हैं, एक विशेष हाइट पर पहुंच जाती हैं, तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से जो है ये अलग हो जाती हैं। तो बी एल यू में से जो है इस प्रकार के चार जो है ये अलग-अलग निकलने लगते हैं और फिर जो है यही जाके जो है बाद में अपने टारगेट को हिट करते हैं और ब्लास्ट करते हैं। तो अगर हम इसको देखें तो 4 एक सब एम्यूनिशन यूनिट हो जाती हैं, 10 जो है बी एल यू हो जाती हैं। तो इनको आप मल्टीप्लाई कर दें तो टेन इंटू फोर फोर्टी, तो फोर्टी टारगेट्स तक जो है एक बार में हिट किए जा सकते हैं।
तो ये ज़बरदस्त जो है बॉम्ब हो जाता है। और इसकी कुछ और ख़ास बातें हैं, इसमें एक सेल्फ डिस्ट्रक्टिव फीचर भी जोड़ा गया है। तो कई बार क्या होता है कि 40 के 40 टारगेट हमारे हिट नहीं होते हैं या इतने टारगेट होते ही नहीं है एक पर्टिकुलर दायरे में। तो वहाँ क्या होता है, जब ये यूनिट सब एम्यूनिशन यूनिट गिर जाती हैं तो ये खुद को सेल्फ ब्लास्ट भी कर लेती हैं ताकि बाद में जो ग्राउंड फोर्सेस हमारी आए और वो कुछ ऑपरेशन करे तो उनको कोई नुकसान ना हो। तो ये भी एक बढ़िया फीचर जो है इसमें दिया हुआ है। तो ये रही इस बॉम्ब के बारे में बात, इस स्मार्ट बॉम्ब के बारे में बात जिसका हमारी airforce ने अभी टेस्ट किया है। तो कुछ और टेस्ट इसके हो सकते हैं, इसके बाद जो है ये शामिल हो जाएगा। तो ये ज़बरदस्त जो है हमारी पावर को मल्टीप्लाई कर देगा, ख़ास तौर पे टैंक वॉरफेयर के खिलाफ। तो बढ़िया है, इस पर जो है आप अपनी कमेंट्स रखिए, फिर मिलेंगे। जय हिंद।